चीन की अर्थव्यवस्था का स्थान दुनिया में दूसरे नंबर पर आता है, जो कि साल 2022 में तीन फ़ीसदी गति के साथ बढ़ी। वर्ल्ड बैंक के मुताबिक साल 2021 में भारत की जीडीपी 3.1 ट्रिलियन डॉलर थी और चीन की 17.7 ट्रिलियन डॉलर की थी। अभी दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था में अमेरिका है, जबकि दूसरे नंबर पर चाइना, फिर जापान और जर्मनी है। भारत फ़िलहाल पाँचवें नंबर पर है। अर्थशास्त्रियों का मानना है कि चीन जितना अमीर बनने के लिए भारत को या तो अपने विकास मॉडल को बेसिकली बदलने की ज़रूरत है या एक ऐसा मॉडल अपनाने की ज़रूरत है जिससे पहले किसी दूसरे देश ने न अपनाया हो। जिस क्षेत्र में भारत को सफलता मिली है वो है service sector. Tata consultancy services जैसी कंपनियाँ दुनिया की नामी गिरामी कंपनियों में से एक हो चुकी हैं, जबकि बहुत सी बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ अपने वैश्विक कर्मचारियों की संख्या सबसे अधिक भारत में तैनात कर रहे हैं। विश्व बैंक को उम्मीद है कि भारत साल 2035 तक 10 ट्रिलियन डॉलर के जीडीपी के साथ दुनिया में इकोनॉमी के लिहाज से तीसरा बड़ा देश बन जाएगा। अगर दुनिया के पाँच बड़े देशों की बात करें आबादी के लिहाज से तो भारत के बाद चीन, अमेरिका, इंडोनेशिया और पाकिस्तान का नंबर आता है। यहाँ ध्यान देने लायक बात यह है कि इंडोनेशिया और पाकिस्तान की आबादी 30 करोड़ से कम है। भारत के कई राज्य तो दुनिया के कई देशों के बराबर हैं। जैसे अगर केरला की आबादी की बात करें तो यह सऊदी अरब की आबादी के बराबर है, कर्नाटक की आबादी ब्रिटेन की आबादी के बराबर है और भारत का जो सबसे बड़ा राज्य है उत्तर प्रदेश, <clears throat> उसकी आबादी ब्राज़ील और इक्वाडोर दोनों की आबादी को मिला के बराबर है। भारत के डेमोग्राफिक डिविडेंड को देखते हैं, ये लगभग 68 परसेंट है। मतलब भारत की जो वर्किंग एज पॉपुलेशन है, अगर हम इसको 15 से चौसठ साल की उम्र को लें वर्किंग एज को, तो ये अड़सठ फ़ीसदी के बराबर है, जो कि बहुत ही अच्छा है। भारत के डेमोग्राफिक इंडिकेटर्स को देखते हैं, पैंसठ साल से अधिक आबादी के लोगों की संख्या भारत में सिर्फ़ सात फ़ीसदी है, जबकि चीन में यह चौदह फ़ीसदी का आंकड़ा है।
और अगर दुनिया का औसत देखें तो यह दस फ़ीसदी है। इसका तात्पर्य यह है कि भारत की एक बड़ी आबादी अभी भी युवा है।
भारत के लिए काफ़ी फायदेमंद है ये डेमोग्राफिक डिविडेंड। भारत की आबादी में युवाओं का हिस्सा काफ़ी ज़्यादा है, जो कि इकोनॉमिक ग्रोथ को आगे बढ़ाने के लिए डेमोग्राफिक डिविडेंड का काम कर सकता है। यूनाइटेड नेशंस पॉपुलेशन फंड की रिपोर्ट कहती है कि भारत की एक चौथाई आबादी की उम्र ज़ीरो से चौदह साल है, जबकि 26 फ़ीसदी आबादी की उम्र 10 से 24 साल है और अड़सठ फ़ीसदी आबादी 15 से चौंसठ साल की है। पैंसठ साल से अधिक उम्र के लोगों का अनुपात सिर्फ़ सात फ़ीसदी है। इसके मुकाबले चीन में 60 साल से अधिक उम्र के लोगों का अनुपात काफ़ी ज़्यादा है।
अधिक जनसंख्या के अपने कई फायदे हैं। भारत की अधिकांश आबादी युवा है, जबकि चीन सहित अधिकांश औद्योगिक देशों में उम्र बढ़ रही है और कुछ मामलों में यह सिकुड़ भी रही है। भारत के पास अपनी आबादी का सही से इस्तेमाल करने का मौका है। अधिक आबादी को अधिक नौकरियाँ चाहिए। विशेषज्ञों का मानना है कि भारत को शक्तिशाली अर्थव्यवस्था बनने के लिए अधिक नौकरियाँ देनी पड़ेंगी। भारत को एजुकेशन और ट्रेनिंग पर काफ़ी ध्यान देना होगा। जैसा कि हमने पहले कहा, युवाओं की आबादी में बढ़ोतरी से वर्कफोर्स में बढ़ोतरी होती है, जो कि भारत के लिए डेमोग्राफिक डिविडेंड का काम करती है। वर्कफोर्स में इजाफा भारत को सारी दुनिया के लिए प्रोडक्शन का बड़ा पावर हाउस बना सकता है। हालाँकि ऐसा करने के लिए वर्कफोर्स के एजुकेशन और ट्रेनिंग पर काफ़ी ध्यान देना होगा, ताकि उनकी क्वालिटी, इफिशियंसी और प्रोडक्टिविटी में सुधार हो। लेकिन रोचक बात यह है कि बड़े पैमाने पर वर्कफोर्स की ट्रेनिंग का काम भी अपने आप में ग्रोथ और रोजगार बड़े पैमाने पर मुहैया करा सकता है।
ग्रोथ के लिए अच्छा है डिमांड का बढ़ना। अधिक आबादी के सबसे बड़े प्रभाव में से एक वस्तुओं और सेवाओं की बढ़ती डिमांड है। डिमांड में यह बढ़ोतरी आर्थिक विकास को तेज रफ्तार दे सकती है, क्योंकि बढ़ती आबादी की जरूरतों को पूरा करने के लिए वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादकों को पहले से अधिक प्रोडक्शन करना होगा। इसका तात्पर्य यह है कि भोजन और कपड़ों से लेकर घर और हेल्थ सेवाओं, यानी कि स्वास्थ्य सेवाओं तक हर चीज की मांग में बढ़ोतरी होगी, जिससे बिजनेस के विकास में तेजी आएगी, विस्तार होगा और नए अवसर पैदा होंगे।
अगर गरीबी को देखा जाए तो साल 2011 से 19 के बीच भारत में 12.3 फ़ीसदी गरीबी में कमी आई है, जिसमें ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी में 14 फ़ीसदी से ज़्यादा कमी आई है और शहरी क्षेत्रों में तकरीबन 8 फ़ीसदी कमी आई है। इसके बावजूद पूरे देश में एक बड़ी संख्या अभी भी गरीब है, तकरीबन 25 फ़ीसदी आबादी। और अगर माल न्यूट्रिशन या कुपोषण की बात करें तो दुनिया की लगभग एक तिहाई बच्चों की संख्या, कुपोषित बच्चों की संख्या भारत में है। भारत का बुनियादी ढांचा पहले की तुलना में बहुत तेज रफ्तार से बेहतर हुआ है, लेकिन यह चीन से काफ़ी पीछे है, जो विदेशी निवेश में बाधक है। एक और बड़ी समस्या यह है कि पाँच में से केवल एक भारतीय महिला औपचारिक वर्कफोर्स का हिस्सा है। देश की करोड़ों युवा महिलाओं की आकांक्षाओं को दबाने के अलावा उन्हें औपचारिक नौकरियों से बाहर रखना indianeconomy पर भयानक ब्रेक की तरह काम करता है।